अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आयशा और मेरे चैनल aaisha's Cake Delights में आप सबका स्वागत है। आज हम बनाएंगे cake पर यूज़ करने वाली stencil. इसे सिर्फ हम दो रुपए में बनाएंगे, वो भी बहुत ही आसानी के साथ। मैंने बहुत सारे stencil के cake यूट्यूब पर देखे थे, पर मेरे पास ये अवेलेबल नहीं थी।
आप
अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं। मैं यहाँ पर आपके साथ इस तरह से नए नए टेक्निक को भी शेयर करने की पूरी कोशिश करती हूँ। बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिन्हें हमें खुद ट्राई भी करना होता है, क्योंकि हम भी यूट्यूब से ही देखकर सीख सीख रहे हैं।
हैं।
मेरे पास कुछ stencil के फ़ोटोज़ हैं, मैं उन्हें भी आपके साथ शेयर करूंगी।
आप
आप यहाँ पर देख सकते हैं, मैंने इस तरह से इस डिज़ाइन को गूगल से सर्च करके इसकी एक ज़ेरॉक्स प्रिंट कर ली है। हमें यहाँ पर इस तरह की ही ओ एच पी शीट चाहिए होगी, क्योंकि अगर पूरी ट्रांसपेरेंट शीट होगी तो हमें नीचे का पेपर तो इजीली दिख जाएगा, पर जब हम उस पर डिज़ाइन करेंगे तो वो हमें नज़र नहीं आती।
मैंने यहाँ पर इस वीडियो को पहले भी बनाया था, पर किसी वजह से वो वीडियो रिकॉर्ड ही नहीं हुई थी।
मैंने इस पेपर पर ओ एच पी शीट को इस तरह से सेलो टेप की मदद से चिपकाया है। इस, इस तरह की पूरी ट्रांसपेरेंट शीट को इस्तेमाल ना करें, क्योंकि मैंने भी यहाँ पर इस पर डिज़ाइन बनाई है, पर आपको दिख रहा होगा कि इसमें उंगलियां तो मैं डाल रही हूँ पर डिज़ाइन नहीं नज़र आ रही है। इस तरह से मैंने इस डिज़ाइन को कट कर लिया था। ये ओ एच पी शीट मेरी फ़ोटो cake के पीछे आने वाली शीट है, पर आपके पास अगर ओ एच पी शीट ना हो तो आप किसी भी इस तरह के फाइल के पेपर को भी यूज़ कर सकते हैं।
सिर्फ एक बात का
ख्याल करें कि हमें उसमें से इस तरह से मार्कर से डिज़ाइन को कॉपी करने के लिए वो डिज़ाइन हमें थोड़ी सी दिख जाए। O H P sheet cake material shop और किसी भी स्टेशनरी पर भी आसानी से मिल जाती है।
आप
यहाँ पर देख सकते हैं मैंने सभी फ्लावर्स को इस तरह से ड्रॉ कर लिया है। ड्रॉ करने के बाद हम यहाँ पर एक इस तरह से कोई भी मोटी शीट लेंगे, जिसकी वजह से हमारी डिज़ाइन को कट करने की वजह से नीचे का हमारा जो, जो टेबल क्लॉथ है वो ख़राब ना हो। यहाँ पर मैंने एक वेडिंग इनविटेशन का कार्ड लिया है और उस पर रखकर मैंने इस तरह से इसे अच्छी तरह से कट कर रही हूँ।
आप यहाँ पर देख सकते हैं साइड में मैंने कुछ stencils के फ़ोटोज़ भी लगाए हैं, जिनके ऊपर उनकी प्राइस भी लिखी हुई है। आप यहाँ पर ये भी देखिए कि मैं किस तरह से इन सब पेटल्स को बड़े ही आसानी से कट कर रही हूँ और अपनी stencil को रेडी कर रही हूँ। इसका वीडियो मैंने जैसे कि बताया पहले भी बनाया था, पर किसी वजह से वो मेरे मोबाइल में सेव ही नहीं हुआ। पर मैंने इस वीडियो को बनाना चाहा था।
जब से मैं
cake रेडी कर रही हूँ तभी से इस तरह से कभी भी किसी ने मुझे कमेंट करके नहीं पूछा कि आप इसको कब अपलोड करेंगे या आपकी डिज़ाइन हमें बहुत पसंद आती है। इस तरह के बहुत कम ही मैसेज आ रहे थे, पर जब कल मुझे वो मैसेज आया कि मैम आपने इस वीडियो को अप stencil की वीडियो को अपलोड किया है, तो लग रहा था कहीं ना कहीं कोई हमें भी पसंद करता है, हमारी भी वीडियोस को वॉच कर रहा है। तो इसीलिए उनके लिए मैंने इस वीडियो को, वो भी हमारे जैसे एक यूट्यूबर ही है, उनके यूट्यूब चैनल का नाम है बहारे।
आहारे
हमारी इन वीडियो को बहुत सारे न्यू यूट्यूबर्स भी देख रहे होंगे, तो इतना याद रखें कि हमें अपने जैसे नए यूट्यूब चैनल को सपोर्ट करना है और इनके वीडियोस को वॉच करना है और उनकी डिटेलिंग को भी कमेंट करके बताना है, जिस वजह से वो भी आपके वीडियोस को देखेंगे और इसी तरह से अपने चैनल को हम ग्रो कर पाएंगे।
और एक बात कि आपकी अगर ड्राइंग अच्छी हो तो आप इस तरह के डिज़ाइन को भी खुद से ही OHP sheet पर बना ले।
मार्केट में महंगी मिलने वाली stencil को हम घर पर ही बड़े आसानी के साथ बना सकते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने इस stencil से कितना प्यारा cake डिज़ाइन बनाया है और इसकी भी वीडियो हमारे चैनल पर अपलोड की हुई है। मैंने यहाँ पर इस तरह से पेपर पर ही OHP sheet को स्टिक किया था। आप यहाँ पर सिर्फ डिज़ाइन ड्रॉ कर भी सकते हैं और अपने पेपर को वहाँ से हटा ले। हमने कुछ इस तरह से राउंड बनाए हैं, वो कटर से कट करना पॉसिबल नहीं है, इसलिए मैंने इस पिन को कैंडल पर गरम करके इसे इस तरह से कर लिए हैं।
होल्स
इससे पहले भी मैंने इस cake की वीडियो में stencil के बिना हम stencil इफ़ेक्ट किस तरह से दे ये इजीली बताया है।
मैं इन वीडियोस की लिंक आई बटन और डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दूंगी।
आप लोगों में से कितने लोग मेरे वीडियोस को फुल वॉच करते हैं, प्लीज़ मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताएं, जिससे नई वीडियो बनाने में मुझे बहुत मोटिवेशन मिलता है।
Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़। जल्द ही आएंगे एक नई वीडियो के साथ।